स्वागत है आप सबका स्कोप 360 चैनल पर मेरा नाम है स्यूक मार्यादव और आज मैं आपको लखनव इन्वर्सिटी एड्मिशन 2021 के बारे में बताऊंगा किसका योजी का एड्मिशन कब होगा इंटर्स एक्जाम का फॉर्म कब आएगा पीजी का इंटर्स एक्जाम फॉर्म कब आएगा इन सारी बातों के बारे में आज हम डिटल से चर्चा करेंगे उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करके इस वीडियो को ज़ादा ज़ादा सेयर करें लखनो इन्वर्सिटी से समबनित आज हम कुछ महत्वपूंट डेट की चर्चा करेंगे और इसके बाद एक और वीडियो बनेगा जिसमें हम एक्जाम पैटर्न और लखनो इन्वर्सिटी से रिलेटेड और बातों को आपको बताएंगे देखिए तो पहला जो हम यहाँ पर बताने जा रहे हैं यह योजी कोर्स के लिए है यह बात ध्यान देजे योजी कोर्स मतलब अंडर ग्रेजुएशन कोर्स की यहाँ पर बात करेंगे हम जिसमें हम बैचलर डिगरी हासिल करते हैं तो इसका आनलाइन फॉर्म जो है थर्ड बी काफ मार्च को आएगा अर्थात मार्च के तीसरे हफ्टे में इसका आनलाइन फॉर्म शुरू हो जाएगा यह बात आप ध्यान में रखें लास्ट डेट की बात करें तो second week of April में आएगा ठीक है मुझा इसका last date जो है वो second week of April होगा मुझा अपरेल का दूसरा हफता इसकी last date होगी last date with fee मतलब यहां late fees लिखना चाहिए हमको last date with late fees जो है third week of April मतलब April के तीसरे हफते में आप इसका late fees जमा कर सकते हैं फिर अगला है admit card की बात करें तो third week of April अपरेल के तीसरे हफते में इसका admit card भी आजाएगा तो बहुत fast काम होता है यहां पर ध्यान देजेगा exam date की बात करें तो fourth week of April to first week of May अर्थात April के चौथे हफते या फिर माई के पहले हफते में इसका exam date होता है उसी समय इसका exam लिया जाता है रिजल्ट की बात करें तो fourth week of May में इसका result आएगा अर्थात माई के चौथे हफते में इसका result आएगा अब बात करें counseling की तो counseling fourth week of May अर्थात जैसे result आएगी इसकी counseling सुरू कर दी जाएगी यह सारी जानकारी जो अभी तक हमने बताई यह UG courses के लिए थी अब हम बात जानेंगे PG courses की जानकारी तो देखे यहाँ पर PG courses लिखा है अब इसके बारे में भी हम little से समझ लेते हैं तो सबसे पहली बात यहाँ पर यही समझनी है कि online form इसका कब start होगा तो जो महिना उसका था वही महिना इसका भी होगा थर्ड वी काप मार्ज लास्ट डेट इसकी क्या है सेकंड वी काप अप्रेल इस मतलब की PG courses के लिए लखनो इन्वर्स्टिटी में लास्ट डेट होगा आप इसके बाद अगर आप online करने आवेदन करने जाएंगे तो आपका आवेदन स्विकार नहीं किया जाएगा लास्ट डेट की बात करें विथ लेट फिस ठीक है तो यह बात ध्यान दीजेगा थर्ड वी काप अप्रेल होगा जो वहाँ पर था वही यहाँ पर भी दिखाया गया Admit card की बात करें तो फրसट विक आप अपरेल ठीक है यहाँ पर फिस पीक आप्रेल में इसकी Admit card आज आएगी यह आप ध्यान दीजेगा एक्जान डेट की बात करें तो वही फॉर्थ वीकाप अप्रेलिया फस्ट वीकाप मैं में इसका एक्जाम डेट हो एक्जाम होगा ठीक है रिजल्ट की बात करें तो फॉर्थ वीकाप जून उसका फॉर्थ वीकाप में था इसका फॉर्थ वीकाप जून और counseling की वाराद करें तो fourth week है जौन की जून में यहाँ पर इसकी counseling के बारे में बताई जा रहा है तो वीडियो ऐगर अच्छा लगा हूँ तो वीडियो को like और share करा न भूले चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को subscribe करके ही तौन धूसर कुझा सोमच जैहिन!